हेलो बच्चों, ये जेईई मेन 2024 का क्वेश्चन है, फर्स्ट फेज शिफ्ट 2 का। देखिए इसमें क्या बोला जा रहा है बच्चों, to measure the temperature coefficient of resistivity of, uh, semiconductor an electrical arrangement shown in the figure is prepared. हमें semiconductor का अल्फा मेजर करना है, मतलब कोफिशिएंट ऑफ resistivity मेजर करना है, उसके लिए एक यहाँ पर पूरा सर्किट प्रिपेयर किया गया। The arm B C is made up of semiconductor, ये semiconductor से बना हुआ है। The experiment is being conducted at 25 degree Celsius. The experiment is being conducted at 25 degree Celsius and the resistance of the semiconductor arm is 3 milliohm. जब 25 पे है तब इतना है। Arm BC is cooled at a constant rate of 2 degree Celsius per second. If the galvanometer shows no deflection after 10 seconds, then alpha. तो बच्चों आफ्टर 10 सेकेंड्स गैल्वेनोमीटर कोई डिफ्लेक्शन शो नहीं करेगा। तो 10 सेकेंड के बाद जब कोई डिफ्लेक्शन शो नहीं करेगा, ठीक है, तो उस वक्त पे क्या रेजिस्टेंस होगा ये आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो जब रेजिस्टेंस, जब यहाँ डिफ्लेक्शन शो नहीं करता है तो आपको यहाँ पे व्हीटस्टोन बैलेंस लगाना पड़ता है बच्चों। तो जब आप विट, व्हीटस्टोन लगाएंगे यहाँ पर देखिए, तो this ratio of this resistance upon this, ठीक है, तो आप लिखेंगे 0.8 milli ohm upon 1 milli ohm is equal to resistance of BC upon 3 milli ohm. तो बच्चों यहाँ से रेजिस्टेंस ऑफ BC कितना आ जाएगा, 2.4 मिली ओम आ जाएगा। ओके, सो हम लोगों को रेजिस्टेंस मालूम हो गया। अब टेम्परेचर में कितना चेंज आया, तो पर सेकंड कितना चेंज देखिए, तो बच्चों पर सेकंड जो चेंज है ना वो 2 डिग्री सेल्सियस है, तो 10 सेकंड में कितना चेंज आ जाएगा, 10 सेकंड में 20 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। मतलब इनिशियल टेम्परेचर 25 और अगर 20 से चेंज हुआ that means कि फाइनल कितना हो जाएगा, 5 डिग्री बच्चों, 5 डिग्री सेल्सियस फाइनल हो जाएगा। बट अपने को चेंज से मतलब है यहाँ पर। अब अगर आप फॉर्मूला अप्लाई करेंगे रेजिस्टेंस का semiconductor के लिए, तो R is equal to R naught into one minus alpha delta T, ये बच्चों फॉर्मूला होता है। तो यहाँ से R minus R naught upon delta T into R naught हो जाएगा, क्योंकि आप क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर यहाँ पर पूरा are not से मल्टीप्लाई करेंगे तो R naught alpha delta T आएगा, ठीक है। फिर जब आप इसको R minus R naught is equal to minus R naught alpha delta T लिखेंगे तो यहाँ से जब आप अल्फा निकालेंगे तो ये चीज़ हमें मालूम होगा, साथ में माइनस आएगा तो अल्फा इज इक्वल टू हो गया माइनस डेल्टा आर upon R naught into delta T. अब देखिए यहाँ पर जो, अ, 25 डिग्री सेल्सियस पे टेम्परेचर जो पे जो रेजिस्टेंस है वो कितना है, 3 है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको 3 दिया हुआ है, मतलब आपको इनिशियल कितना है रेजिस्टेंस वो गिवन है एंड फाइनल कितना है ये भी आपको दिया हुआ है। तो दोनों का जब सब्ट्रैक्ट करेंगे आप तो सब्ट्रैक्शन के बाद क्या, क्या आ जाएगा आपके पास, माइनस ज़ीरो पॉइंट सिक्स मिली ओम आएगा, क्योंकि फाइनल 2.4 है एंड इनिशियल मतलब ये 2.4 है और ये 3 है तो माइनस आएगा ही आएगा। एंड इनिशियल 3 मिली ओम है, टेम्परेचर 20 है, तो ये मिली से milli cancel, minus minus plus हो जाएगा अपॉन 3, तो 0.6 अपॉन 3 इंटू 20। तो अल्फा इज इक्वल टू क्या आ जाएगा यहाँ पर देखें, 0.6 अपॉन ये 60 हो जाएगा, तो 6 अपॉन 6 इंटू 100 कर दीजिए, तो ten to the power minus two पर डिग्री सेल्सियस आएगा। अब बच्चों यहाँ पर कॉन्सेप्ट समझने वाली क्या है, देखिए, तो जब कंडक्टर की हम बात करते हैं ना, तो कंडक्टर में बच्चों R naught into one plus alpha delta T होता है। बट जब हम semiconductor में बात करते हैं तो अल्फा semiconductor के लिए हमेशा नेगेटिव होता है। तो या तो अगर आप पॉजिटिव यहाँ पर लेके चलेंगे तो लास्ट में आपको नेगेटिव मिल जाएगा, और अगर आप पहले ही अल्फा को नेगेटिव एज्यूम कर लेते हैं, ठीक है, तो लास्ट में आपको पॉजिटिव मिलेगा। दैट मीन्स कि जो फाइनल आंसर होगा उसमें आपको अल्फा यहाँ पर नेगेटिव में दिखाना पड़ेगा, क्योंकि semiconductor के लिए जो अल्फा होता है ना बच्चों वो नेगेटिव में होता है। तो मैंने क्या पहले ही माइनस यहाँ पर एज्यूम कर लिया था, ठीक है, देखिए यहाँ पर माइनस एज्यूम कर लिया, बाकी कंडक्टर के लिए ये होता है और semiconductor के लिए ये होता है। तो अल्फा यहाँ पर माइनस में आएगा, इसके लिए देखिए क्या ten to the power minus two, that is option number 3 is the right answer.